डॉग में tick fever कभी भी हो सकता है, लेकिन जो ज़्यादा केसेस नोटिस किए गए हैं वो है अप्रैल से लेकर सितंबर महीने के बीच में tick fever होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं डॉग में। क्योंकि फ्रेंड होता क्या है, इस समय इन्वायरमेंट में जो है ह्यूमिडिटी यानी मॉइस्चर ज़्यादा होता है और ये ticks के लिए बहुत ही फेवरेबल होता है। फ्रेंड अभी जून का महीना चल रहा है तो इसमें क्या होता है, डॉग में tick fever होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। तो फ्रेंड इसलिए मैं आपके लिए एक स्पेशल टॉपिक लेके आया हूँ जिससे आप अपने डॉग को जो है tick fever होने से बचा सकें। हाय Everyone, नमस्कार, मैं आपका doctor doctor Subhash Chandra Maurya, welcome at my YouTube channel doctor pets. Friend इसके जस्ट पहले के वीडियो में मैंने आपको ticks के बारे में पूरा डिटेल बताया था। इसमें ticks क्या होता है, ticks की लाइफ साइकिल क्या है, ticks जो है कैसे डॉग के बॉडी पे आता है और ticks का जो है कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, इन सभी के बारे में मैंने उस वीडियो में पूरा डिटेल बताया है। जो भी लोग इस वीडियो को नहीं देखे हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को एक बार ज़रूर देखें, इससे क्या होगा उनको tick fever समझने में ज़्यादा आसानी होगी। फ्रेंड आज के इस स्पेशल वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि ticks से क्या क्या डिफरेंट डिजीज़ हो सकते हैं, tick fever क्या है, tick fever होने के बाद डॉग में क्या साइन symptoms दिखते हैं और tick fever का Treatment क्या है और इसका कंट्रोल कैसे कर सकते हैं। फ्रेंड आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आप वीडियो के अंत तक बने रहिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो हमारे नए व्यूअर्स हैं उनसे रिक्वेस्ट है, please subscribe this channel and press the bell icon, जिससे आपको फ्यूचर में ऐसी ही जो है पेट्स रिलेटेड जानकारी आपको मिलती रहेगी। Okay friend, let's start video. Friend ticks की वजह से डॉग में डिफरेंट टाइप के डिजीज़ हो सकते हैं और ये डिजीज़ का नाम डिपेंड करता है कि ticks में कौन सा ऑर्गेनिज्म जो है वो कैरी होता है। तो फ्रेंड जैसे एग्जांपल के तौर पे अगर ticks के अंदर जो है बबेसिया ऑर्गेनिज्म रहता है तो उसकी वजह से जो डिजीज़ होता है उसको Babesiosis बोलते हैं। इसी तरह अगर एहरलिचिया का ऑर्गेनिज्म है उसकी वजह से जो डिजीज़ होता है उसको एहरलिचियोसिस बोलते हैं। तो फ्रेंड इसी तरह से अगर एनाप्लाज्मा जो है वो ticks कैरी करता है तो उसकी वजह से जो डिजीज़ होता है उसको एनाप्लाज्मोसिस बोलते हैं। इसी प्रकार फ्रेंड अगर ticks जो है बर्गडोफेरी बैक्टीरिया कैरी करता है तो उसकी वजह से जो डिजीज़ होता है उसको जो है लाइम डिजीज़ बोलते हैं। फ्रेंड जितने भी डिजीज़ मैंने बताया है, अगर कोई भी डिजीज़ डॉग में होता है तो उसमें फीवर होता ही है, इसीलिए फ्रेंड सिंपली इसको tick fever कहते हैं, क्योंकि ये ticks की वजह से होता है, इसीलिए इसको tick fever कहते हैं। फ्रेंड आगे बढ़ने से पहले मैं एक बात यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ, डॉग की बॉडी पे जो ticks होता है अगर वो इन्फेक्टेड है, मतलब जो ऑर्गेनिज्म अगर वो कैरी किया हो, अगर वो जो है ब्लड सक करता है तो tick fever होने के चांसेस हैं। अगर उस ticks के अंदर कोई भी ऑर्गेनिज्म नहीं होता है तो tick fever नहीं होता है। फ्रेंड ऐसे मैंने बहुत सारे केसेस देखे हैं जिसमें डॉग क्या होता है पूरी तरह से tick से कवर रहता है, लेकिन वो उसके अंदर tick fever नहीं होता है। और फ्रेंड इसके अपोजिट मैंने ऐसे भी बहुत सारे केसेस देखे हैं जिसमें डॉग में जो है तीन चार ticks जो है ऑब्जर्व होते हैं,
लेकिन फिर भी tick fever डायग्नोसिस हुआ है।
तो फ्रेंड इससे आप समझ गए होंगे कि मैं कहना क्या चाहता हूँ। ओके फ्रेंड, फ्रेंड एक बात की जानकारी और देता हूँ, डॉग में जो है मोस्टली टू टाइप्स के जो है ticks पाए जाते हैं। एक होता है डियर ticks, इसको जो है ब्लैक लेग टिक बोलते हैं, और एक होता है ब्राउन डॉग टिक। यही दो तरह के जो है ticks जो है मोस्टली डॉग पे पाए जाते हैं।
फ्रेंड, अब आपको बताते हैं टिक फीवर होने के बाद डॉग में क्या Symptoms दिखते हैं। तो फ्रेंड, जैसा कि आपने नाम में ही देखा होगा टिक फीवर, यानी उसको जो है फीवर होता है। एक्चुअली में होता क्या है फ्रेंड, डॉग का जो बॉडी टेम्परेचर होता है वो लगभग जो है 105 डिग्री फ़ारेनहाइट तक पहुंच जाता है, इसीलिए उसको टिक फीवर बोलते हैं। तो फ्रेंड, फीवर की वजह से क्या होता है, डॉग जो है एनारेक्टिक हो जाता है, मतलब उसको भूख प्यास नहीं लगती है। डॉग जो है डल हो सकता है, डिप्रेस हो जाता है, यहाँ तक कि जो है उसको चलने में भी दिक्कत होती है। प्रॉपर क्लिनिकल ऑब्जर्वेशन करने पे पता चलता है कि उसका जो पेरिफेरल लिम्फ नोड्स होते हैं, जो स्पेशली जो है आगे के पैरों में, पीछे के पैरों में होते हैं, तो उसमें जो है वो स्वेलिंग आ जाती है। इसके अलावा बहुत सारे केसेस में जो है नोज़ ब्लीडिंग होती है डॉग में, लूज मोशन हो सकता है, ओमिशन भी हो सकता है, मतलब गैस्ट्रो के Symptoms भी कभी-कभी दिख जाते हैं। कभी-कभी डॉग में जो है नर्वस साइन, जैसे उसको फिट्स आ सकता है, सीजर आ सकता है, उसको चक्कर आ सकता है, मतलब वो जी उसकी वजह से क्या होता है वो चल फिर नहीं पाता है। किसी किसी डॉग में जो है रिस्पायरेटरी डिस्ट्रेस होता है, मतलब उसको सांस लेने में भी दिक्कत होती है। फ्रेंड, अब बताते हैं अगर डॉग में जो है टिक फीवर हो जाता है तो इसका कंफर्म डायग्नोसिस कैसे करते हैं, कैसे आपका डॉक्टर जो है पता करता है कि इसको जो है टिक फीवर हुआ है। तो फ्रेंड, सबसे इंपॉर्टेंट होता है हिस्ट्री। हिस्ट्री में देखा जाता है कि डॉग को जो है पहले उसको टिक इन्फेक्शन हुआ है क्या। अगर डॉग के बॉडी पे जो है टिक दिखता है तो मतलब उसको जो है टिक फीवर होने के चांसेस रहते हैं। इसके अलावा फ्रेंड, जो क्लिनिकल साइन Symptoms मैंने बताया उसके आधार पे कर सकते हैं। इसके अलावा जो है ब्लड टेस्ट करते हैं। ब्लड टेस्ट में क्या होता है, जो हीमोग्लोबिन लेवल कम रहता है, आरबीसी कम रहता है, प्लेटलेट कम रहता है, इसको टेक्निकली जो है थ्रोम्बोसाइटोपेनिया बोलते हैं। इसके अलावा जो है ब्लड स्मीयर टेस्ट कर सकते हैं। तो ब्लड स्मीयर टेस्ट में क्या होता है, एक ड्रॉप जो है स्लाइड पे लेके जो है उसको माइक्रोस्कोप में देखा जाता है। लेकिन फ्रेंड, कभी-कभी क्या होता है कि इसमें जो है पैरासाइट जो रहते हैं वो ऑब्जर्व नहीं होते हैं, क्योंकि फ्रेंड ज़रूरी नहीं कि जिस ड्रॉप से जो है वो स्लाइड बनाई गई हो उस ड्रॉप में जो है पैरासाइट प्रेजेंट हो। तो फ्रेंड, सबसे बेस्ट अगर ब्लड कलेक्शन जो है ईयर पिन्ना से किया जाए, मतलब कि ईयर फ्लैप जो होता है अगर वहाँ से ब्लड कलेक्शन किया जाता है तो वो पैरासाइट पाए जाने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। इसके अलावा फ्रेंड जो है पीसीआर टेस्ट कर सकते हैं कंफर्म डायग्नोसिस के लिए। अब बात करते हैं टिक फीवर का Treatment क्या है। फ्रेंड, आपका वेट डॉक्टर जो है कंफर्म डायग्नोसिस करने के बाद जो है उसको एंटी प्रोटोजोअन मेडिसिन देता है। इसके अलावा एंटीबायोटिक भी दिया जाता है और इसके अलावा जो है सपोर्टिव थेरेपी जो है उसके अकॉर्डिंग Treatment किया जाता है। जैसे अगर उसको उल्टी हो रही है तो उसको एंटी एमेटिक दिया जाता है, ज़्यादा गैस बन रही है तो एंटासिड दिया जाता है, इसके अलावा मल्टीविटामिन दिया जाता है और टेम्परेचर करने के लिए एंटीपायरेटिक दिया जाता है। और जैसा कि हम लोग जान ही रहे हैं कि जो है टिक फीवर में डॉग खाता नहीं तो उसके लिए जो है वो फ्लूइड थेरेपी देना पड़ता है। फ्रेंड, यहाँ तक कि बहुत सारे ऐसे केस हो जाते हैं जिसमें हीमोग्लोबिन लेवल बहुत ही कम हो जाता है, मतलब बिलो जो है वो थ्री एम जी पर डी एल से अगर कम हो जाता है तो उसको जो है ब्लड ट्रांसफ्यूजन की भी ज़रूरत पड़ सकती है। फ्रेंड, सीवियर कंडीशन में आपको डॉग को जो है हॉस्पिटल में एडमिट करना पड़ सकता है काफ़ी समय के लिए और इसका Treatment भी बहुत लंबा चलता है। फ्रेंड, आपकी जानकारी के लिए बता दूं, अगर एक बार जो है टिक फीवर कंफर्म हो जाता है तो इसका Treatment यानी मेडिसिन जो है कम से कम जो है चौदह से बीस दिन तक तो चलता ही है।
फ्रेंड, जैसा आपका वेट डॉक्टर रिकमेंड करे आपको करने के लिए, वैसा ही आप करिए। फ्रेंड, टिक फीवर का सबसे बेस्ट कंट्रोल होता है टिक का कंट्रोल करना, मतलब टिक डॉग के बॉडी पे आ ही ना पाए। तो फ्रेंड, इसके लिए जो है मैंने एक अलग से ऑलरेडी जो वीडियो बना दिया है, आप उसको ज़रूर देखें। और इस, इस वीडियो को जो है आई बटन पे भी क्लिक करके आप देख सकते हैं और इसका जो है लिंक डिस्क्रिप्शन पे भी मिल जाएगा। टिक का कंट्रोल डॉग के बॉडी पे तो किया ही जाता है, इसके अलावा डॉग जिस एरिया में रहता है उस एरिया को भी जो है टिक कंट्रोल करना बहुत ही ज़रूरी होता है, अदरवाइज़ डॉग में री इन्फेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो फ्रेंड, बहुत सारे प्रोडक्ट यूज़ किए जाते हैं डॉग में। तो फ्रेंड, आपकी सुविधा के लिए मैंने सभी प्रोडक्ट का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां पे जाके क्लिक करके वो सामान परचेज कर सकते हैं। ओके फ्रेंड, I hope आपको जो है वीडियो अच्छा लगा होगा। फ्रेंड, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप जो है इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर आप फ्रेंड हमारे चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। इससे क्या होगा, आपको पेट्स रिलेटेड जानकारी हमेशा फ्यूचर में मिलती रहेगी। ओके फ्रेंड, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक पे। जय हिंद।